हैं स्कूल, अस्पताल, सड़क, बिजली, पानी तो इसी पर वोट मिला है आम आदमी पार्टी को दिल्ली में।
इसके अलावा बीजेपी के तमाम बड़े बड़े नेता दिल्ली आए, उन्होंने प्रचार किया। Shaheen Bagh का मुद्दा काफी चर्चा में रहा। आपको लगता है कि वो मुद्दा कहीं ना कहीं लोगों के जहन में नहीं था?
ये देखिए हमारे यहाँ जब इलेक्शन वाले दिन लोगों से पूछा गया, सारी मीडिया वहाँ मौजूद थी, तो लोगों ने कहा कि हम डेवलपमेंट पर वोट दे रहे हैं, हम स्कूल पर और अस्पताल पर वोट दे रहे हैं। और इन्होंने कम्युनल करने की पूरी कोशिश की, लोगों ने रिजेक्ट किया नफ़रत की राजनीति को और लोगों ने डेवलपमेंट की राजनीति को, जो अरविंद केजरीवाल जी ने लोगों पर भरोसा लोगों का कायम हुआ है, उसी पर लोगों ने वोट दिया है।
इस बार लेकिन चर्चा जोरों पर है कि मंत्री कौन होगा कौन नहीं होगा। अमानतुल्लाह खान क्या कहते हैं?
अमानतुल्लाह नहीं होगा,
हाँ, आप चाहते हैं मंत्री बनना या नहीं?
मैं तो कह रहा हूँ अमानतुल्लाह नहीं होगा।
हाँ, आप नहीं?
मैं ठीक हूँ, लोगों ने मुझ पर भरोसा किया, वोट डाला और मेरी अब जिम्मेदारियाँ ज़्यादा बढ़ जाती है तो मैं इलाके में रहकर उन्हीं के लिए काम करूँगा।
हाँ। अमूमन ये जवाब सुनने के लिए मिलता है, मुख्यमंत्री जो फैसला लेंगे, पार्टी जो फैसला लेगी, मैं उसके साथ जाऊंगा, लेकिन आप कह रहे हैं कि अमानतुल्लाह खान नहीं होगा, मतलब डिसीजन हो गया है क्या?
मैं अपने तौर पर तैयार हूँ कि मैं मंत्री नहीं बनना चाहता।
हाँ, तो आगे आ,
बाकी पार्टी का जो फैसला है वो पार्टी तय करेगी।
लेकिन Shaheen Bagh का मुद्दा भी खूब छाया रहा। आप जामिया से लेकर कई इलाकों में जाते रहे, वहां पर आपके भाषण भी सामने आए। वहां के मुद्दे को आप कैसे देखते हैं जब चुनाव गुजर गया?
देखिए, मेरा कहना यह है कि Amit Shah जी ने पूरी दिल्ली में इसी और योगी जी ने और बीजेपी ने Shaheen Bagh के मुद्दे पर चुनाव लड़ा और ये जगह जगह गए, गलियों में घूमे, रोड शो किए। तो Amit Shah जी को चाहिए कि Shaheen Bagh में एक बार जाएं, उनसे पूछे वो क्यों बैठे हैं। भाई दो महीने हो गए वहाँ माएँ बहनें बैठी हैं, तो इनकी जिम्मेदारी बनती है, ये उनके भी होम मिनिस्टर हैं, प्रधानमंत्री जी उनके भी प्रधानमंत्री हैं, वो भी हिंदुस्तान के लोग हैं, उनसे जाकर पूछने की इनकी जिम्मेदारी है। तो मुझे लगता है कि मैं अपील करता हूँ भाजपा से और Amit Shah जी से, एक बार वहाँ जाएं, उनसे पूछें उनकी क्या तकलीफ़ है, क्योंकि रोड भी बंद है, तो जाकर पूछें कि क्या तकलीफ़ है और जो भी हो सके वो करें। ये तो कह ये तो कह ही तो रहे ना ये कि सी हम जो एनआरसी लागू नहीं करेंगे, तो कह रहे हैं जिस चीज़ को वहाँ जाकर कह दें, या सिर्फ बयानबाजी है।
वहां के आप दोबारा चुने गए हैं, आप क्या वहां पर जाएंगे खुद भी? आप वहां पर जाकर लोगों से अपील करेंगे? आप खुद कह रहे हैं कि रास्ता बंद है, लोगों को दिक्कत हो रही है, आप भी ये बात मानते हैं, तो क्या अमानतुल्लाह खान वहां जाएंगे?
मैं कह रहा हूँ कि वहाँ जो लोग बैठे हैं भाई, वो सर्दी में बैठे हैं, पूरा दो महीने हो गए, तो खुशी तो है नहीं, खुशी में तो वो नहीं बैठे हैं, एक मुद्दे को लेकर बैठे हैं, तो केंद्र सरकार के पास उसका हल है, तो केंद्र सरकार जाए, Amit Shah जी जाएं। Amit Shah जी Shaheen Bagh के नाम पर वोट मांग सकते हैं, गली गली घूम सकते हैं, गालियां दे सकते हैं, बिरयानी की बात कर सकते हैं, तो क्या करंट लगा सकते हैं, तो क्या एक मरतबा Shaheen Bagh नहीं जाना चाहिए? अगर वो ना जाएं तो उनका कोई आदमी जाए। बस सेंटर का इशू है और इनको जाना चाहिए। मेरी तो अपील है केंद्र सरकार से और ख़ासकर Amit Shah जी से कि आपने बड़े करंट लगाए हैं और दिल्ली की जनता ने आपको करंट लगा दिया है, तो अब आप जाएं तो कम से कम पूछे तो सही।
चलिए।